गाइज आज की लाइव मार्केट में गाइज आज की लाइव मार्केट में अपन एक सिंपल स्ट्रेटजी देखेंगे, ठीक है, कि कब पुट में एंट्री लेनी है, कब कॉल में एंट्री लेनी है, ठीक है। कॉल और पुट में एंट्री कब लेनी है ये आप समझ पाएंगे, ठीक है। बहुत सिंपल आसान स्ट्रेटजी है। कंसोलिडेट मार्केट में एंट्री कब नहीं लेनी है ये भी आप समझ पाएंगे, ठीक है। तो zerodha के टर्मिनल का अपन यूज़ करेंगे, ठीक है। ये तो ट्रेडिंग व्यू का चार्ट है, ये जो ट्रेड आप देख रहे हो ये आज का ट्रेड है, ये सिंपल प्राइस एक्शन पे है। फिलहाल आप सेटअप समझिए, इस पर बाद में ध्यान देंगे, ठीक है। सेटअप समझने के लिए आपको zerodha के टर्मिनल का यूज़ अपन कर रहे हैं, आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं, जिस भी ब्रोकर का भी यूज़ करते हैं, धन का, ग्रो का, एंजल का, किसी का भी, ठीक है। तो ये zerodha का चार्ट है। यहाँ पर अपन क्या करेंगे, इसको डबल टैप में ओपन करना है, मतलब एक बटा दो करना है, दो चार्ट, ठीक है, इस तरीके से। अब यहाँ पर जो भी बाजार चल रहा होगा, banknifty जैसे अभी छियालीस हज़ार चल रहा है, ठीक है, तो अपन क्या करेंगे, यहाँ पर banknifty में अपन, ठीक है, एक तो चार्ट ओपन करेंगे, banknifty छियालीस हज़ार चल रहा है तो छियालीस हज़ार में दो सौ कम करके इन the money पे काम करना है, ठीक है। तो यहाँ लिखेंगे अपन पैंतालीस आठ सौ, ठीक है, पैंतालीस आठ सौ का कॉल ये ऐड कर लिया। अब ये पैंतालीस आठ सौ का कॉल का चार्ट आ गया। यहाँ पुट के चार्ट पर आएंगे और यहाँ banknifty पर लिखेंगे अपन, ठीक है, यहाँ पर जो है पुट का चार्ट ओपन करेंगे, banknifty, ठीक है, banknifty छियालीस चल रहा है तो छियालीस दो सौ का पुट ऐड कर देंगे, ठीक है। यहाँ छियालीस दो सौ का पुट हो गया और ये कॉल का चार्ट हो गया। अब क्या करना है, एंट्री कैसे लेनी है, स्ट्रेटजी क्या है, वो सब कुछ समझिए, ठीक है, बिल्कुल सिंपल और आसान तरीके से समझिए। यहाँ पर देखो इस तरीके से आपके सामने ये चार्ट आ गया है। अब यहाँ पर क्या करना है, एक तरफ अपन एक तरफ अपन के पास कॉल के प्राइस का चार्ट है, एक तरफ अपन के पास जो है पुट के प्राइस का चार्ट है, ठीक है। तो यहाँ इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करेंगे और इसमें कॉल वाले में अपन इंडिकेटर लगाएंगे, यहाँ पर लिखेंगे सुपर ट्रेंड, ठीक है, सुपर ट्रेंड, तो इसको लगा लेंगे। सुपर ट्रेंड लगाने के बाद में दूसरा इंडिकेटर अपन यहाँ पर यूज करेंगे, ठीक है, दूसरा इंडिकेटर अपन यूज करेंगे, यहाँ लिखेंगे ओपन इंटरेस्ट, तो ओपन इंटरेस्ट लगा लिया। अब इसका सिंपल मतलब समझ लीजिए पहले। सुपर ट्रेंड तो आपको पता है, ठीक है, कॉल में एंट्री कब लेनी है, पुट में एंट्री कब लेनी है, बिल्कुल सिंपल समझिए। आपको अगर कॉल में एंट्री लेनी है, चलिए सिंपल समझिए, कॉल में एंट्री लेने के लिए यहाँ पर देखो सुपर ट्रेंड आपको बाय का सिग्नल दे रहा है, ठीक है, ध्यान से समझना, इसमें कंफ्यूज नहीं होना है, बहुत आसान है, एक बार समझ लोगे बहुत काम आएगी आपकी स्ट्रेटजी। यहाँ पर देख लो, ठीक है, यहाँ पर देख लो इस तरीके से <clears throat> बहुत काम की स्ट्रेटजी है, ठीक है। तो यहाँ पर देख लो ये सुपर ट्रेंड ये ग्रीन कलर में आएगा और ये देखिए बाय का सिग्नल मिल रहा है, ठीक है, यहाँ पर देखो बाय का सिग्नल इस तरीके से मिला, तो यहाँ पर आपकी एंट्री बन गई, ठीक, और यहाँ पर स्टॉप लॉस हो गया, उसके बाद ये प्रॉफिट आपका रनिंग है, ठीक है। चलिए ये आप देख रहे हो, और इसी तरीके से यहाँ पर पुट में भी देखेंगे तो इधर भी इंडिकेटर लगा लेते हैं एक बार, ठीक है। इंडिकेटर लगा लेते हैं यहाँ पर सुपर ट्रेंड। ध्यान से समझना, जल्दबाजी नहीं करनी है, क्योंकि सुपर ट्रेंड तो आपको भी पता है, लेकिन उसका यूज़ कैसे करना है, उसको कंबाइंड कैसे करना है वो आपको नहीं पता। और इसके साथ में रूल्स कौन से फॉलो करने हैं, रूल्स बनते हैं प्रैक्टिस से, ठीक है। तो यहाँ पर ओपन इंटरेस्ट लगा लिया। अब यहाँ पर देखो, ये कॉल का, ये पुट का चार्ट है, ये कॉल का चार्ट है, ठीक है। तो कॉल साइड का पहले अपन समझ लेते हैं। कॉल साइड एंट्री जब आपको लेनी है तो यहाँ पर एक लाइन देखो, ये ओपन इंटरेस्ट की जो ब्लू कलर में लाइन दिख रही है, ठीक है, इसको थोड़ा सा डार्क कर देते हैं अपन, ठीक है, ताकि और अच्छे से क्लियर कट दिखे, ठीक है। यहाँ पर इस पर टच करते हैं और इसका जो है इसको कलर को इस तरीके से बढ़ा देते हैं। चलिए अब यहाँ पर देखिए, ठीक है, यहाँ पर देखो, इसमें भी सेम कर लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। बिल्कुल सिंपल और आसान तरीका है। ये जो आपको दिख रहा है, ये लाइन जो दिख रही है, ठीक है, ये लाइन क्या है, ये लाइन है ओपन इंटरेस्ट, ओ आई, ठीक है, ओ आई। तो आप इसमें ज़्यादा कंफ्यूज नहीं होना, अगर आपको और डिटेल गहराई समझनी है ना तो फिर आप सिंपल प्राइस एक्शन की वीडियो देख लेना, ठीक है, वीडियो के लास्ट में आपको मिल जाएगी। तो अभी समझा देते हैं कहाँ पर मिलेगी आपको वीडियो। पहले समझो, ये लाइन है सिंपल, ये कॉल का ओपन इंटरेस्ट है, जब ये नीचे गिरेगा कॉल की ओ आई कम होगी, ठीक है, कॉल की ओ आई कम होगी, कॉल राइटर जब कम होते जाएंगे, ठीक है। बस आप सिंपल ये समझ लीजिए आसानी से, आसान भाषा में, कि ये लाइन नीचे की तरफ जानी चाहिए, ये लाइन नीचे की ट्रेवल करनी चाहिए। ये लाइन नीचे को ट्रेवल जब करेगी तो अपन जो है कॉल साइड एंट्री बनाएंगे, ठीक है, और सुपर ट्रेंड अपन को बाय का सिग्नल देना चाहिए, ठीक है, ये हो गया, ठीक, आप ये समझ गए। उसके बाद एक इंडिकेटर और यूज करना है, यहाँ इंडिकेटर के सेक्शन पर टच करना है और यहाँ पर लिखना है V W A P, V WAP, तो इस पर क्लिक करेंगे ये लग जाएगा। अब ये लगा लिया अपन ने। अब यहाँ वी वैप आपको ये देखिए ब्लू कलर की लाइन में दिख रहा है, इसकी सेटिंग पर टच करके थिकनेस थोड़ी सी बढ़ा लेते हैं ताकि नज़र आए क्लियर कट, ठीक है, और कलर यहाँ पर चेंज कर देते हैं, इसको कर देते हैं ब्लैक। चलिए इसको कर दिया ओके। और यहाँ पर भी वी वैप लगाएंगे, ठीक है, इंडिकेटर पर टच करेंगे, वी वैप लगा लेंगे, वी डब्ल्यू ए पी, ये लगा लिया अपन ने। बस अब देखिए बिल्कुल सिंपल, देखो कब एंट्री नहीं लेनी वो भी आपको समझ में आ जाएगा। अभी यहाँ थिकनेस बढ़ा दी और ये कलर कर दिया ब्लैक। चलिए अब देखो बिल्कुल सिंपल, आसानी से समझिए। कॉल की एंट्री लेने के लिए, ठीक है, कॉल साइड अगर एंट्री बनानी है तो वी वैप के प्लस पे आपकी ये कैंडल्स होनी चाहिए, सुपर ट्रेंड बाय का सिग्नल देना चाहिए और ये वाली लाइन नीचे की तरफ ट्रेवल करनी चाहिए, यानी कॉल का ओपन इंटरेस्ट कम हो रहा हो, ठीक है, कॉल राइटर समझ लीजिए हट रहे हों। कॉल राइटर क्या करते हैं, कॉल राइटर जो होते हैं मार्केट को नीचे ले जाना चाहते हैं, ठीक है, आगे नहीं बढ़ने देते, ठीक है। तो आप इस चीज़ को समझिए, यहाँ पर देख लो, जैसे कॉल राइटर जो है चाहते हैं कि बाजार नीचे की तरफ चले, ठीक है, तो यहाँ पर ये हो गया।
ये आप समझ गए। कॉल साइड की एंट्री कब लेनी है? कॉल साइड की एंट्री के लिए वी वैप के प्लस में, इस ब्लैक लाइन के प्लस में मार्केट हो, सुपर ट्रेंड बाय का सिग्नल दे दे, ये लाइन, ठीक है, ओपन इंटरेस्ट जो है कम हो रहा हो। यहाँ पर देखिए, ये देखिए सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, ठीक है, ये हो गया सैकड़ा, हज़ार, दस हज़ार, लाख, नौ लाख, फिर साढ़े आठ, ठीक है, ये ये नंबर्स लिखे हुए हैं, इस पर ध्यान देने की आपको ज़रूरत नहीं है। यहाँ पर ये लाइन नीचे की तरफ गिरती रहेगी, मतलब कॉल का ओपन इंटरेस्ट कम हो रहा है, तो अपन इधर की एंट्री बनाएंगे। कॉल साइड कब एंट्री लेनी है, ठीक है, अगर आपको यहाँ ट्रेडिंग व्यू के चार्ट पर या जो भी आप चार्ट देखते हो, मेन चार्ट पर आपको देखकर लग रहा है कि बाजार यहाँ से अप साइड जाएगा, ठीक है, कॉल में एंट्री लेनी चाहिए। यहाँ पर जैसे मान लीजिए आपको ये दिख गई बुलिश एंगल्फिंग दिख गई, ठीक है, यहाँ पर आपको दिख गई बुलिश एंगल्फिंग, ठीक है, तो आपको क्या करना है फिर बुलिश एंगल्फिंग के बाद में यहाँ अपन इधर आ जाएंगे प्राइस के चार्ट पे, और प्राइस के चार्ट में अपन देखेंगे अपने सेटअप का वेट करेंगे। अब सेटअप क्या है कि ब्लैक लाइन के अप साइड मार्केट रहे कैंडल, ठीक है, सुपर ट्रेंड बाय का सिग्नल दे दे, ओआई जो है कम हो रहा हो, बस, तो कॉल साइड एंट्री ले ली, ठीक है। चलिए इसी तरीके से पुट साइड आ जाते हैं। पुट साइड का समझ लो, पुट साइड अगर एंट्री लेनी है तो पुट साइड के लिए यहाँ पर ध्यान से देखो, थोड़ा सा इसको करते हैं जूम ताकि अच्छे से समझ में आए, ठीक है। पुट साइड की एंट्री के लिए ध्यान से देखिए, पुट साइड की एंट्री के लिए भी सेम रूल है कि प्राइस जो है वी वैप के प्लस में होना चाहिए, सुपर ट्रेंड यहाँ पर देखो बाय का सिग्नल दिया, इस कैंडल पर एंट्री बनेगी और ओ आई जो है कम हो रहा हो, ठीक है, यहाँ तक ओ आई कम हुआ, यहाँ तक, ठीक है, यहाँ पर। उसके बाद यहाँ से ओ आई जो है रिटर्न करता है, बढ़ना शुरू करता है, यहाँ से भी थोड़ा सा रिटर्न करता है, तो यहाँ पर अपन एग्जिट हो जाएंगे, ठीक है। अब जैसे यहाँ पर ओ आई कम हो रहा है, एक तो यहाँ पर रिटर्न लिया है थोड़ा सा, ठीक है, इसके आसपास ध्यान से देखो, ठीक है, यहाँ पर इसके आसपास, तो यहाँ एग्जिट हो सकते हैं, और या फिर थोड़ा सा और यहाँ पर टर्न ले रहा है तो यहाँ पर भी एग्जिट होने की तैयारी कर लेंगे। मतलब अगर प्रॉफिट में आ जाओ एक बार तो फिर ट्रेलिंग का यूज़ करना है और लॉस नहीं बुक करना, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल और आसान सेटअप है, आसानी से आप समझ सकते हैं। कॉल साइड की एंट्री आपने समझ ली है, पुट साइड की एंट्री भी आपने समझ ली। सेम रूल है, यहाँ पर वी वैप के प्लस में प्राइस होना चाहिए, सुपर ट्रेंड बाय का सिग्नल दे दे, ओ आई कम हो रहा हो, ठीक है। पुट का ओ आई अगर कम हो रहा होगा, ठीक है, जब यहाँ पुट का ओ आई कम होगा तो पुट में एंट्री लेंगे, कॉल का ओ आई कम होगा तो कॉल में एंट्री लेंगे, बस इतना सिंपल है, आसान है। अगर आप इसको और डिटेल में समझना चाहते हो, ठीक है, तो आप यूट्यूब पर आओगे, ठीक है, यहाँ पर देखो यूट्यूब पर। अब ये वाला ट्रेड अगर आपको समझ में नहीं आ रहा हो, ये वाला, ठीक है, ये वाला कैसे आइडेंटिफाई किया है, तो ये ट्रेड कैप्चर करने के लिए आपको प्राइस एक्शन आना चाहिए, ठीक है। और प्राइस एक्शन आता है थोड़ी सी मेहनत से, थोड़ी सी प्रैक्टिस से। और मेहनत कहाँ पर करनी है, बहुत लोग कहते हैं मेहनत करो, भाई मेहनत करें कहाँ पर, क्या सीखें।
ठीक है, बिगनर्स को यही तो नहीं पता होता। तो आपको प्राइस एक्शन क्या है, काम कैसे करता है, उसके पीछे बेसिक कंसेप्ट क्या है, ये सब समझने के लिए आपको यूट्यूब पर लिखना है Earning Branch, ठीक है, earning earning branch, earning branch लिखकर सर्च करोगे तो इस तरीके से आपको यूट्यूब मिल जाएगा। और यहाँ पर चैनल पर जब आओगे तो चैनल पर आपको यहाँ पर ध्यान से देखो एक वीडियोस मिलेगी, यहाँ वीडियोस के सेक्शन पर, ठीक है, Earning Branch के चैनल पर यहाँ पर अपन, ठीक है, अपना ही यूट्यूब चैनल है, तो यहाँ पर आपको दो वीडियो मिलती है। अगर आपको प्राइस एक्शन सीखना है तो प्राइस एक्शन के लिए गाइज यहाँ पर देखो ये वाली वीडियो आपको मिलेगी। कौन सी? ये वाली वीडियो, ये वीडियो आपको मिलेगी प्राइस एक्शन की। इसको आप डिटेल में देख लीजिए एक बार, ठीक है। थोड़ी सी वीडियो लंबी है, एक घंटे के करीब करीब है, लेकिन आपको समझ लीजिए आपके ये एक घंटा एक महीने का काम करेगा, ठीक है, एक साल की मेहनत आपकी बच जाएगी, ठीक है। आप खुद गलतियां करके सीखो, इससे अच्छा है दूसरों के एक्सपीरियंस से, दूसरों की गलतियों से सीख लो, ठीक है। तो ये price action basic to advance आपको इसमें सीखने को मिल जाएगा। और ये रिवर्सल स्ट्रेटजी आप देखना चाहो तो ये भी देख सकते हो, बहुत सिंपल और बहुत गजब की स्ट्रेटजी है। आज वाला ट्रेड जो आप देखना चाह रहे हो, ठीक है, ये वाला ट्रेड वो इसी सेटअप पर जो रिवर्सल स्ट्रेटजी आप देख रहे हो, ठीक है, जो आपको बताई है, उसी सेटअप पर यहाँ पर एंट्री ली है रिवर्सल स्ट्रेटजी वाली, ठीक है। तो बिल्कुल सिंपल है, आसान है, अगर आप देखना चाहें, सीखना चाहें, बस इसके साथ में रूल्स फॉलो करना है। अगर देखो इस सेटअप का यूज़ करना है ना, इस वाले सेटअप का, जिसमें आप वी वैप और ओ, ओपन इंटरेस्ट और सुपर ट्रेंड का इंडिकेटर का यूज़ कर रहे हो, तो इस सेटअप को यूज़ करने से पहले कम से कम आप पैंतीस, थर्टी फाइव, पैंतीस, ठीक है, पेपर ट्रेड। अब पेपर ट्रेड करना है, लेकिन पेपर ट्रेड का रूल है, ऐसे नहीं पेपर ट्रेड में तो सबको प्रॉफिट हो जाता है, ठीक है, लेकिन पेपर ट्रेड से फ़ायदा आप कब ले सकते हो? फ़ायदा आपको तब मिलेगा जब आप वन लॉट से करोगे, और तब भी नहीं फ़ायदा होगा, वन लॉट के साथ में अपने ट्रेड को लिखोगे, ठीक है। लिखना कंपलसरी है, ट्रेडिंग जर्नल बनाना ज़रूरी है, क्यों लिया ट्रेड, कब लिया, कितने पे एग्जिट हुए, ठीक है, और उस टाइम पे फीलिंग्स क्या क्या आई, उन्हें लिखना ज़रूरी है। जब तक आप 35 ट्रेड करके लिख नहीं लेते तब तक इस सेटअप के बिहेवियर को आप नहीं समझ पाओगे और बहुत बार ट्रैप हो जाओगे। वैसे तो काम करेगा, ठीक है, लेकिन बिहेवियर को समझने के लिए प्रैक्टिस ज़रूरी है, और प्रैक्टिस जब करोगे तभी आप समझ पाओगे। अब जैसे देखो यहाँ पर ट्रेड कहाँ पर नहीं लेना है, आपको सिंपल चीज़ें समझ में आएंगी, ठीक है। एक तो अगर कॉल साइड है, ठीक है, और ये बढ़ रहा है तो कॉल साइड तो ट्रेड करना ही नहीं है, सिंपल है। और जब ये लाइन सीधी सीधी रही इस तरीके से, देखिए यहाँ पर देखो, ठीक है, तब भी ट्रेड नहीं लेना। जब ये लाइन सीधी चल रही हो तो भी ट्रेड नहीं लेना है, कौन सी लाइन? ओपन इंटरेस्ट वाली, ठीक है। तो बहुत सिंपल और आसान सेटअप है। यहाँ पर देखो बढ़ रहा है तब तो एंट्री लेनी ही नहीं है, ठीक है। घटने पे एंट्री लेनी है, सीधी रहे तो भी एंट्री नहीं लेनी, ठीक है। तो रूल्स आपको बता दिए, वी वैप के अपसाइड प्राइस रहना चाहिए, ये सारी चीज़ें अपन ने डिस्कस कर ली हैं। अब यहाँ लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि यहाँ पे घट रहा है तो एंट्री नहीं और प्राइस तो बढ़ा नहीं। अरे भाई ये घट रहा है, लेकिन आपको बताया ना कि वी वैप के अपसाइड प्राइस रहना चाहिए, सुपर ट्रेंड बाय का सिग्नल देना चाहिए, तभी तो एंट्री लोगे, ठीक है। तो बस ओटीएम में काम नहीं करना, आईटीएम में प्रैक्टिस करके इसको देखना है। और जो आपको बता दिया कि आपको एंट्री और एग्जिट जो आप इसमें देखोगे उस पर 35 पेपर ट्रेड वन लॉट से करने और डेली अपने ट्रेड को लिखना है, ठीक है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दीजिए। सिंपल एक बात और समझ लो, Telegram पर अपने नाम से फेक चैनल बहुत हैं तो उनसे बच के रहना। वो स्कैमर हैं, पैसे की डिमांड कर सकते हैं, पैसा आपको नहीं देना है, ठीक है। Telegram से जुड़ने के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन का यूज़ करना बस। जो स्कैमर है, फेक वाले जो चैनल बने हुए हैं उनसे बच के रहना। और Telegram से बेहतर है कि आप व्हाट्सअप से जुड़ जाओ, और व्हाट्सअप का नंबर है triple nine double two zero eight seven six three, ठीक है। Whatsapp channel का लिंक, नंबर से नहीं जुड़ना है, Whatsapp channel का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, तो उससे जुड़ना है आपको, ठीक है। Whatsapp channel से जुड़ना है, ठीक है। आप व्हाट्सअप कब कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं अगर आप टू ई स्ट्रेटजी सीखना चाहते हैं, टू ई, ठीक है, टू डबल ई। अब क्या है two double E? Two double E है ई, ये ई हो गया, और ये राइट टाइम एंट्री कैसे ले सकते हैं, राइट टाइम एग्जिट कैसे होना है, ठीक है, ये आपको सिखाते हैं। तो टू डबल ई अगर आप सीखना चाहते हैं, टू ई स्ट्रेटजी, तो आप कॉल कर सकते हैं नौ सौ निन्यानवे दो सौ बीस सत्तासी तिरसठ, triple nine double two zero eight seven six three. बोले गए नंबर पर ही यकीन करना, लिखे हुए नंबर पर यकीन करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि जो है लोग वीडियो लगा देते हैं और नंबर अपना लगा देते हैं, तो उनसे बच के रहिए, स्कैमर से जो नंबर बोला है सिर्फ उसी पर यकीन करना, ठीक है। टू डबल ई सीखना चाहते हैं, देखो टू डबल ई सीखने का फ़ायदा क्या होगा, आपकी एंट्री जो गलत बनती है वो कम हो जाएगी। मतलब यहाँ पर पुट खरीदना है या नहीं खरीदना, ये सेटअप बता देगा। अगर आपको यहाँ से लग रहा है कि मार्केट डाउन जाएगी, यहाँ से अगर आपको लग रहा है कि बाजार अपसाइड जाएगा, ठीक है, यहाँ से अपसाइड जाएगा, तो कॉल खरीदना है या नहीं खरीदना, खरीदना सही रहेगा, एंट्री ठीक रहेगी या नहीं रहेगी, ठीक है, ये आपको सेटअप बता देगा। जैसे यहाँ पर भी आपको सिग्नल मिले, ठीक है, अब यहाँ पर कुछ लोगों को यहाँ पर देखो इस तरीके से यहाँ पर सिग्नल लगा होगा कि बाजार अपसाइड जा रहा है, अब यहाँ कॉल लेना है कि नहीं लेना, ठीक है। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर देखो ग्रीन कैंडल बनी, कॉल लेना है या पुट लेना है, कॉल में एंट्री लेनी है या नहीं लेनी, ये आपको मतलब टू ही सेटअप आपकी गलत एंट्री को रोकता है, ठीक है, और सही एंट्री की प्रोबेबिलिटी को बढ़ाता है। मतलब राइट टाइम एंट्री और राइट टाइम एग्जिट कैसे ले सकते हैं, स्टॉप लॉस को ट्रेल कैसे करते हैं, बड़ा प्रॉफिट कैसे निकलेगा ट्रेलिंग का यूज़ करके, वो सारी चीज़ें आप सीखते हैं टू ई सेटअप में। तो Whatsapp channel से जुड़ना है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहाँ से जुड़ सकते हैं, नंबर आपको बता दिया है, ठीक है। अगर आप देखना चाहें टूई कैसे काम करती है तो आप यहाँ पर चैनल पर आओगे और यहाँ पर देखोगे टूई स्ट्रेटजी, ठीक है, तो आपको यहाँ पर वीडियोस मिल जाएंगी टूई की, ठीक है। ये देख लीजिए, एक तो ये यहाँ पर देख लो टाइटल लगा हुआ है ना, ये टूई, ये वाली वीडियो देख लीजिए, इसमें लाइव ट्रेड करके दिखाया हुआ है टूई, ठीक है, लाइव ट्रेड। और यहाँ पर देखोगे, ये देखिए टूई सेटअप 25 गुना प्रॉफिट, ठीक है। तो यहाँ पर 4-5 दिन लगातार दिखाया है रिकॉर्ड करके, ठीक है। आप डेली नहीं दिखाते, एक ही चीज़ डेली क्या दिखाते रहे, उसमें कुछ सिखा रहा तो है नहीं, सिर्फ दिखाया है आपको, ठीक है। ये देख लीजिए high accuracy two E setup, ये, ये लाइव ट्रेड करके दिखाया है, इस तरीके से रहता है। यहाँ सिग्नल कैंडल मिलती है, ठीक है, सिग्नल कैंडल मिलने के बाद जो एंट्री बनाते हैं, ठीक है, फिर एग्जिट कैंडल मिलती है कि एग्जिट कब होना है, तो ये सारी चीज़ें आपको दिखाते हैं, सिखाते हैं। तो अगर सीखना है तो आप कॉल कर सकते हैं, और नहीं तो आप प्रैक्टिस कीजिए, आप अपने आप सीखिए, वो ज़्यादा बेहतर रहता है, किसी को पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। टाइम लगेगा, सीख जाओगे, बस टाइम इन्वेस्ट करना सीख लो एक बार सही से, तो आप मार्केट में कामयाब हो सकते हो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, जानकारी समझ आ गई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो वीडियो के नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।